AIMIM के चार विधायकों के आरजेडी में शामिल होने की आज औपचारिक घोषणा हो गई। अब वो आरजेडी के विधायक कहे जाएंगे। इस तरीके से आरजेडी अब बिहार में सबसे बड़ी पार्टी बन गई है। विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने इसकी घोषणा भी कर दी है। अब सवाल ये उठता है कि ओवैसी की पार्टी के चार विधायक जो आरजेडी में शामिल हुए हैं, तो क्या ये माना जाए कि आरजेडी ही मुस्लिमों की सबसे बड़ी हितैषी पार्टी है? नमस्कार, Bihar Tak में आपका स्वागत है। तो आरजेडी में AIMIM के चार विधायकों के शामिल होने से उसके विधायकों की संख्या 80 हो गई है, यानी कि अब बिहार में वो सबसे बड़ी पार्टी बन गई है। दूसरे नंबर पर बीजेपी है जिसके 77 विधायक हैं। इससे आरजेडी के हौसले बुलंद हैं और साथ में चार अल्पसंख्यक विधायकों के पार्टी में शामिल होने से एक तरीके से मुस्लिम वोटरों में आरजेडी का विश्वास और बढ़ा है। हालांकि आरजेडी शुरू से ही MY समीकरण की पार्टी रही है, यानी कि मुस्लिम और यादवों की पार्टी। लेकिन 2020 के विधानसभा चुनाव में ओवैसी की पार्टी ने जो दस्तक दी, जो सेंध लगाई उसके वोट बैंक में, खास तौर पर मुस्लिम वोट बैंक में, और पांच सीटें सीमांचल इलाके से AIMIM ने जीत ली। इससे आरजेडी को गहरा धक्का लगा था। हालांकि अभी चुनाव में देरी है, लेकिन उससे पहले जिस पार्टी ने आरजेडी को धक्का दिया था उसके चार विधायकों को आरजेडी ने अपने में, अपने पाले में मिला लिया है। तो निश्चित तौर पर इससे आरजेडी के प्रति आरजेडी की मजबूती बढ़ी है, खासतौर पर मुस्लिम वोटरों में, क्योंकि माना जा रहा है कि जो विधायक है, जो चारों विधायक जो आरजेडी में शामिल हुए हैं, उन्होंने अपने इलाके के मतदाताओं की राय और विचार विमर्श के बाद ही ये फैसला लिया है।
क्योंकि देश के जो हालात हैं और ख़ासतौर पर मुस्लिम बहुल जो आबादी है, जो सोच रही है, जो जिस तरह के, के की परिस्थितियां उनके सामने खड़ी हो रही हैं, उसमें मुस्लिम मतदाताओं को लगता है कि आरजेडी ही उनकी हितैषी पार्टी है। पर ओवैसी ने 2015 में खासतौर पर बिहार के सीमांचल इलाके में दस्तक दी थी। 2019 के लोकसभा चुनाव में भी ओवैसी की पार्टी ने किशनगंज से चुनाव लड़ा था और काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया था, हालांकि सफलता नहीं मिली। लेकिन 2020 में पांच सीटों पर AIMIM ने सफलता हासिल की। तो माना जा रहा था कि आरजेडी के वोट बैंक में ओवैसी के पार्टी ने सेंध लगा दिया। ओवैसी का जो नारा था, जो इस इलाके में जो वो काम कर रहे हैं, कर रहे थे सीमांचल में, उन्होंने कहा था कि अब तक सेकुलर, तथाकथित सेकुलर पार्टियां केवल और केवल मुस्लिम वोट बैंक का इस्तेमाल करती है, उनके विकास के लिए कुछ नहीं करती है। अब जहां तक विकास की बात है तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी मुस्लिम आबादी के लिए काफी कुछ किया, कई योजनाओं को चलाया, खासतौर पर मदरसा मदरसों को राशि देने की बात हो या तमाम तरह की कई योजनाएं चल रही हैं मुस्लिम मुस्लिमों के लिए। पर 2020 के चुनाव में अगर हम देखें तो 11 सीटों पर जेडीयू ने मुस्लिम उम्मीदवार उतारे थे, लेकिन एक भी सीट वो जीत नहीं पाए। उसका कारण यह है कि जेडीयू का गठबंधन बीजेपी के साथ था। अब यही 2015 में आप चले जाए तो 2015 में जब महागठबंधन बना था, उसमें जेडीयू, आरजेडी और कांग्रेस शामिल थे, तो उस समय 22 सीटों पर सफलता पाई थी इन पार्टियों ने। 11 सीटें अकेले आरजेडी ने जीती थी, 6 सीटें कांग्रेस ने और चार सीट, पांच सीट जेडीयू ने जीती थी। तो वैसे ही अगर हम देखें तो 2019 के लोकसभा चुनाव में नवासी प्रतिशत मुस्लिम मतदाताओं ने महागठबंधन को वोट दिया था, पर सीट महागठबंधन को सिर्फ एक मिली। लोकसभा की बात कर रहा हूं, 40 में से सिर्फ एक किशनगंज की सीटें मिली। तो सबसे बड़ा सवाल यह है कि मुस्लिम अपने आप को सुरक्षित कहां महसूस करते हैं, और ताजा हालात जो राजनीतिक हालात हैं, जो देश के हालात हैं, उन्हें लगता है कि आरजेडी ही उन्हें वो उस तरह की सुरक्षा प्रदान कर सकती है। और यही वजह है कि आरजेडी की तरफ खास तौर पर ये जो चार अल्पसंख्यक विधायक जो शामिल हुए हैं, निश्चित तौर पर इससे आरजेडी के को मजबूती मिलेगी। मुस्लिम जो बहुल इलाके हैं, जो आबादी है, जो वोटर हैं, उसमें ओवैसी ने जो सेंध लगाई थी उसकी भरपाई आरजेडी ने इन चार विधायकों को अपने में शामिल कराकर निश्चित रूप से उस भरपाई को पूरा किया। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।